Hey my butterfly, कैसा आप सब? बढ़िया। मैं तो बहुत ज़्यादा बिजी हूँ, सो रिप्लाई ना देने के लिए I am sorry. Okay, let's talk about questions. Lakshu, the truth untold का मीनिंग क्या है? The truth untold, ये song love yourself tears का थर्ड ट्रैक है, ये वाला।
어쩌면 그때 조금만 이만큼만.
ये बहुत सैड सॉन्ग है। बेसिकली ये सॉन्ग अपनी इनसिक्योरिटी के ऊपर है, हमें अपनी ही इनसिक्योरिटी जीने नहीं देती। ये सॉन्ग बेस्ड है एक इटालियन राजा के ऊपर, ला सिटा डी स्मराल्डो। आह, स्पेनिश कितनी मुश्किल है। एनीवे, ये एक फेमस स्टोरी है। ऐसा कहा जाता है कि पंद्रह से सोलहवीं शताब्दी में इटली में एक राजा अपने ही शहर के बाहर के महल में रहता था। वो दिखने में बहुत बुरा था, इसलिए वो हमेशा अपना मेन महल छोड़कर गांव के पास वाले महल में खुद को चौबीस घंटे बंद करके रखता था। महल के पास एक राजा का ही एक बगीचा था। एक लड़की रोज उस बगीचे से फूल चोरी करती थी। राजा अपनी खिड़की से देखता था और बहुत गुस्सा होता था, लेकिन अपने ख़राब चेहरे की वजह से वो बाहर नहीं जा पाता था। एक दिन उसे पता चलता है कि वो लड़की बहुत गरीब है और वो बस अपनी फैमिली को पालने के लिए फूल चोरी करती है। राजा को उससे प्यार हो जाता है। राजा सोचता है कि क्यों ना वो अपने बगीचे में ऐसे महंगे फूल लगाए जो कहीं ना हो, जिसे वो फूल बेचकर और ज़्यादा अमीर हो जाए। राजा ऐसा ही करता है। स्मराल्डो नाम का एक ब्लू कलर का फूल वो अपने बगीचे में लगाता है, लेकिन वो लड़की आती ही नहीं है। बाद में राजा को पता चलता है कि वो लड़की मर चुकी है। राजा को इस बात का बहुत दुख होता है क्योंकि उसने अपने दिल की बात पहले नहीं कही, उसने अपना आप को महल में क्यों बंद रखा। राजा को लगता था कि वो इतना बदसूरत है कि कोई उसे पसंद नहीं करेगा। खैर, उस लड़की के मरने के बाद राजा महल से बाहर आया और ख़ुद उस बगीचे की, उस फूलों की देखभाल करने लगा। ऐसा करके राजा को शांति मिलती थी। उसने अपने आप को स्वीकार कर लिया था कि वो जैसा भी है वो ठीक है। बस यही स्टोरी the truth untold में है। इस सॉन्ग में जिन की लाइन मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आई थी। जिन की लाइन थी कि अगर मुझ में तुम्हारे सामने खड़े होने का साहस होता तो अब तक सब कुछ अलग होता। सही है। हमारे अंदर कभी कभी बहुत सी चीज़ों का डर होता है ना, हम डर जाते हैं कि लोग हमारे बारे में क्या कहेंगे। मेरा ये मानना है कि हमें एक दिन मर जाना है और हमें ये भी नहीं पता कि हम कब मरने वाले हैं, तो चलो जीते हैं। हम अच्छे हैं, जैसे भी हैं हम अच्छे हैं। तो the truth untold अपनी असुरक्षा यानी इनसिक्योरिटी के बारे में सॉन्ग है। वैसे किसी ने टोनी मोंटाना के बारे में भी पूछा था शायद, उसे हम बाद में देखेंगे एक दो दिन में। Next, please can you share with us about J K incidents when he saved Kim Sung Joo life.
दो हज़ार अठारह में मिस्टर किम जू ने ये बताया था कि जेके ने उनकी जान बचाई थी। विजिटिंग टीचर के एक एपिसोड में किम जू ने बताया कि दो हज़ार सोलह में डी एम सी फेस्टिवल में जेके ने कैसे उनको बचाया था। मिस्टर किम ने कहा कि जंगकुक ने सच में एक बार मेरी जान बचाई थी, मैं लगभग मर चुका था। डी एम सी फेस्टिवल में जब बी टी एस का फायर सॉन्ग की परफॉर्मेंस थी तब मिस्टर किम एम सी थे, मतलब वो शो को होस्ट कर रहे थे। फायर सॉन्ग के लिए बी टी एस को नीचे से लिफ्ट से ऊपर की तरफ आना था। वो नहीं होता जब स्टेज खुल जाता है और आर्टिस्ट को नीचे से ऊपर की तरफ ऐसे फेंका जाता है, ऐसे, हाँ यही, तो यही हुआ था। मिस्टर किम को पता ही नहीं चला कि परफॉर्मेंस स्टार्ट हो गई है और स्टेज खुल गया है और जो नीचे लिफ्ट है वो ऊपर की तरफ आ रही है जिसमें बी टी एस थे। मिस्टर किम पीछे जाने के लिए मुड़े, लेकिन वो नीचे जंगकुक की लिफ्ट में गिर गई, मतलब जिसमें जंगकुक थे। वो जंगकुक के सीधे ऊपर जाकर गिरे, जिससे उनको तो कोई चोट नहीं लगी, पर जेके को ज़रूर चोट लगी होगी क्योंकि लिफ्ट बहुत छोटी होती है। और परफॉर्मेंस में भी जेके को हाथ उठाने में दिक्कत हो रही थी, मतलब जेके के कंधे में चोट लगी होगी। इसलिए मिस्टर किम ने कहा कि जेके ने मेरी जान बचाई। मानना पड़ेगा, चोट लगने के बावजूद भी जेके ने कमाल की परफॉर्मेंस दी। वेल डन जंगकुक की। नेक्स्ट, दी बी टी एस अपना रिलीजन क्यों नहीं बताते हैं? एक यूट्यूबर बी टी एस we का धर्म मुस्लिम बता रही है। Di please answer my question, love you. Love you too. B T S क्या के पॉप में से कोई भी आइडल आपको अपना धर्म नहीं बताएगा क्योंकि कंपनी मना करती है। कंपनी का ऐसा मानना है कि अगर आइडल अपना धर्म सबको बता देगा तो दूसरे धर्म के लोग उन्हें सपोर्ट नहीं करेंगे, इसलिए कोरियन आर्टिस्ट को सिर्फ कोरियन कहा जाता है, उनका कोई धर्म नहीं होता, मतलब वो धर्म के बारे में बात नहीं करते हैं। एक्चुअली आइडल्स को ये रटाया जाता है कि आपको हमेशा कैमरे के सामने ये बोलना है कि हमारा कोई धर्म नहीं है, हम धर्म को नहीं मानते, लेकिन हम सबकी इज्जत करते हैं। इसलिए बी टी एस या कोई भी आइडल कभी भी आपको अपना धर्म नहीं बताएंगे। अब रही बात वी के मुस्लिम होने की, तो जब वी ने कभी अपने धर्म की बात की ही नहीं तो कोई बाहर का इंसान उनका धर्म कैसे बता सकता है। हालांकि कुछ लोगों का कहना है कि वी शायद क्रिश्चियन हो सकते हैं क्योंकि उनके सॉन्ग लिस्ट में क्रिश्चियन गॉड का सॉन्ग था। बाकी ठीक है, जो भी है, हमारे लिए तो कोरियन है और आर्टिस्ट हैं बस। पता है क्या है, जिन सवालों का जवाब नहीं होता है ना, उन सवालों के बारे में ज़्यादा सोचा नहीं जाता है ना। ओके then, फिर मिलते हैं, अपना ध्यान रखना, टेक केयर। और रिप्लाई ना करने के लिए I am so sorry sorry take care, bye bye.